हेलो फ्रेंड्स, lockdown की 3rdanniversary आप सभी को मुबारक हो। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप सभी लोग बच गए। बढ़िया सा दिन, सनलाइट जल्दी आ रही है आजकल, जो बहुत अच्छी बात है। 3 साल पहले ठीक 23 मार्च को lockdown फर्स्ट टाइम अनाउंस हुई थी। हम सबकी लाइफ में पहले ऐसा नज़ारा और मंजर जो हमने कभी नहीं देखा था, ऐसा एक सिचुएशन lockdown हमने देखा। काफ़ी अच्छी चीज़ें हुई, कुछ बुरी चीज़ें भी हुई। एक्टिवा पे घूमते हुए आवारा लोगों पे जो पुलिस ने हाथ साफ किया है, जो डंडे बरसाए, वो वर्ल्ड वॉर से कुछ कम नहीं था। अच्छी चीज़ें जैसे कि मास्टर शेफ से भी बढ़िया बढ़िया डिशेस जो हैं हर रोज़ व्हाट्सएप के ग्रुप पे आते थे। काफ़ी सारे लोगों ने इस मौके का अच्छा फ़ायदा उठाया और फिटनेस और काफ़ी अच्छी चीज़ें जैसे कि पैशंस और हॉबीज़ पे फोकस किया। काफ़ी सारे लोगों ने कुछ स्टार्टअप प्लान्स और इनोवेटिव आइडियाज़ भी बनाए, काफ़ी सारे लोगों ने काफ़ी पैसा भी बनाया। मुझे लगता है lockdown में जितनी हेल्थ अवेयरनेस हुई है उतने शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में मुझे नहीं लगता कि पास्ट में कभी इतनी ज़्यादा अवेयरनेस व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के थ्रू हुई है। सब लोगों को पता चल गया है कि हेल्थ की इम्पोर्टेंस क्या है, इम्यूनिटी क्या होता है और वायरल इन्फेक्शंस कितने डेंजरस हो सकते हैं। हेल्थ, फिटनेस और हाइजीन और सैनिटाइजेशन की एक अलग लेवल देखने को मिली। पूरी दुनिया के जो मेडिकल सिस्टम्स हैं वो जल्दी से अपग्रेड हो गए और इन सब चीज़ों के कारण कम्युनिकेबल डिसीजेस आफ्टर 2020 में काफ़ी शार्प डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, यानी कि एक दूसरे को फैलने वाले जो डिसीजेस होते हैं, इन्फेक्शंस होते हैं, उसमें शार्प ड्रॉप है। और इस एक महीने के दौरान जो है नेचर ने टेक ओवर किया और पोल्यूशन लेवल्स में जो है वो अनप्रेसिडेंटेड शार्प डिक्लाइन देखने को मिली। लेकिन काफ़ी दुख की बात है कि अराउंड 68 लाख रजिस्टर्ड डेथ्स हुए। ये एक अंडर एस्टिमेट है क्योंकि एक्चुअल डेथ्स जो हैं इससे काफ़ी ज़्यादा हैं। हम सब ने अपने परिवार वाले या फिर अपने दोस्त या पहचान वालों को खोया है। अनफॉर्चुनेटली कुछ लोग जो है इस सिचुएशन का फ़ायदा नहीं उठा पाए या इस प्रॉब्लम का शिकार हो गए। जैसे कि रिसर्च ये कहता है कि 2020 के बाद में जो मोबाइल यूज़ है वो सबसे ऑल टाइम हाई है। lockdown के बाद भी यही पैटर्न और ट्रेंड चलते आ रहा है। स्क्रीन टाइम और मोबाइल एडिक्शन जो है वो अब एक डेंजरस कंसर्न बन गया है। इसके साथ ही lockdown के टाइम पे ये देखा गया है कि सबसे ज़्यादा सब्सटेंस अब्यूज़ हुआ, यानी कि एडिक्टिव सब्सटेंसेस जैसे अल्कोहल, जो लोग ओकेजनली ड्रिंक किया करते थे वो लोग हैबिचुअल हो गए। 2020 के बाद highest cases of mental problems, mental health में सबसे ज़्यादा इश्यूज देखने को मिले। ओबेसिटी के साथ साथ सारे क्रोनिक डिसीजेस जो हैं वो शूट अप हो गए।
तो ये lockdown का जो वक्त है, तीन साल पीछे जो हुआ, वो एक रिसर्च करने के लायक ह्यूमन बिहेवियर कैसे एक्ट करता है और किस तरह से आपको बेनिफिशियल हो सकता है, किस तरह से आपको नुकसान दे सकता है, ये रिसर्च करने के लायक एक टाइम है। So these are two sides of a same coin. किसी भी सिचुएशन को आप कैसे अडेप्ट करते हो, उसकी मैक्सिमम बेनिफिट आप कैसे लेते हो, या आप उस सिचुएशन को सकम हो जाते हो, ये सिचुएशन से आप जज कर सकते हो। मैं ये बात ज़रूर मानता हूँ कि कोई यहाँ से बच के नहीं जाएगा, सब लोग को जाना ही है, लेकिन लाइफ इज़ प्रेशियस और ये मौका सिर्फ एक बार मिलता है। आपने अपनी लाइफ कितनी अच्छी जी, कौन से कौन से एक्सपीरियंसेस आपने जमा किए, क्या क्या आपने सीखा, आपने अपनी लाइफ और एक्सपीरियंस के थ्रू कितने लोगों को टच किया। क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो बहुत ही कम लोगों की अच्छी होती है। सिर्फ जिंदा रहना काफ़ी नहीं है, अपने टर्म्स पे जीना, खुश रहना, फिट रहना, मोटिवेटेड रहना और दूसरों की हेल्प करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो और ये lockdown की एनिवर्सरी एक रिमाइंडर है कि अगर आपने इस सिचुएशन से कुछ नहीं सीखा है तो अब भी देर नहीं हुई है आपकी लाइफ ट्रांसफॉर्म करने के लिए। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया है। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।